नमस्कार दोस्तों, aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs के सीरीज में हम लोग अप्रैल महीने के पार्ट टू में आठ से पंद्रह अप्रैल 2024 तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में डिटेल्स Current Affairs के जानकारी के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम पर at the rate aryashaala जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारी एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्राप्त होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत सरकार ने किस वर्ष के अंत तक यूरिया के आयात को समाप्त करने की घोषणा की है? तो ये किया गया है दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पच्चीस का लक्ष्य निर्धारित किया गया है यूरिया के आयात को समाप्त करने के लिए। नेक्स्ट, किसने 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी से इनकार किया है? तो उपरोक्त सभी हो जाएगा। फिलहाल क्या हुआ है कि ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद मलेशिया और उसके बाद सिंगापुर, इन तीनों देशों ने राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी से इनकार कर दिया है। तो होता क्या है कि राष्ट्रमंडल या फिर किसी भी खेल का आयोजन होता है तो उसमें बहुत सारे पैसों का इन्वेस्टमेंट होता है और उतने पैसे वसूल नहीं हो पाते हैं। तो इसलिए आजकल क्या होता है कि अधिकतर देश जो हैं वो किसी भी खेल को आयोजित करने से इनकार करते हैं। नेक्स्ट, दस हज़ार मेगावाट नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को पार करने वाली भारत की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो ये बन गई है Adani green. Next, open AI ने हाल में एक नया टेक्स्ट टू ऑडियो टूल विकसित किया है जो किसी व्यक्ति के वॉइस सैंपल और लिखे टेक्स्ट के आधार पर किसी नए भाषा में ऑडियो उत्पन्न कर सकता है। तो उसका नाम है वॉइस इंजन। तो वॉइस इंजन के बारे में याद रखना, ये ओपन एआई के द्वारा डेवलप किया गया है और ये क्या करेगा कि किसी भी व्यक्ति का जो वॉइस सैंपल होता है और उसके द्वारा लिखे गए कुछ टेक्स्ट, तो जब इसको डाला जाएगा तो क्या करेगा, उसके आधार पे एक ऑडियो उत्पन्न कर देगा। तो ऐसा लगेगा कि वो आदमी खुद बोल रहा है। पीवी शब्द, पीवी शब्द क्या है? प्रसार भारती ने हाल ही में एक न्यूज शेयरिंग सर्विस को लॉन्च किया गया था, उसी को नाम दिया गया था पीवी शब्द। तो P for Prasar, B for Bharti. Bhashini, Bhashini क्या है कि भारत की एक artificial intelligence based language translator है। तो आप किसी भी भाषा में अगर बोलेंगे तो वह दूसरे भाषा में ट्रांसलेट कर सकती है, यह भाषिनी ऐप। स्वरवेंद, स्वरवेंद क्या है? स्वरवेंद क्या है कि ये विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र है स्वरवेंद। हाल ही में इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, हिमालयी बर्फ से होने वाले बाढ़ अर्थात ग्लोब्स, इसका मतलब है ग्लोबल लेक आउटबर्स्ट फ्लड के खतरों के आकलन हाल में किसने किया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड के द्वारा। तो जैसे क्या होता है कि हिमालय के ऊपर जो ग्लेशियर्स होते हैं, तो ग्लेशियर्स जो होते हैं, यहाँ पे ग्लेशियर्स हो जाएगा, ठीक है, ग्लोबल लिखते हैं, ग्लेस-, ग्लेशियर्स हो जाएगा। हिमालय के ऊपर जो ग्लेशियर्स है तो उसमें आउटब्रस्ट होता है, यानी कि पानी बढ़कर बहुत फ्लड उत्पन्न करता है, बाढ़ जैसी अवस्था उत्पन्न करती है। तो उन्हीं खतरों का आकलन अभी हाल ही में उत्तराखंड ने किया है। तो याद रखना ग्लोब्स, ग्लोब्स क्या है?
Glacier lake outburst flood. Uttarakhand के बारे में एक और क्वेश्चन याद रखना, हाल ही में समान नागरिक संहिता उत्तराखंड के द्वारा लागू किया गया है। नेक्स्ट, फिलीपींस के साथ मिलकर अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने कहा एक नौसेना ड्रिल आयोजित की, तो ये आयोजित की गई है दक्षिणी चीन सागर में। तो याद रखना है, दक्षिणी चीन सागर में फिलीपींस के साथ मिलकर अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने एक नौसेना ड्रिल को संपन्न किया था। इसी प्रकार का एक ड्रिल था जो कुछ टाइम पहले अरब सागर में किया गया था और उसमें भारत, संयुक्त अरब अमीरात और फ्रांस ने भाग लिया था। नेक्स्ट, हाल में भारत सरकार ने आवश्यक वस्तुओं के निर्यात का कोटा बढ़ाया है। इसके बाद किस देश को अब तक का सबसे बड़ा निर्यात की मंजूरी मिली है? तो ये मंजूरी मिली है मालदीव्स को। अभी जैसा कि पता है कि मालदीव्स और भारत के रिलेशंस खराब हुए हैं, लेकिन फिर भी भारत ने वहाँ पे निर्यात की मात्रा को बढ़ा दी है। नेक्स्ट, किस राज्य के मदरसा शिक्षा बोर्ड अधिनियम दो हज़ार, दो हज़ार चार के असंवैधानिक घोषित करने वाली इलाहाबाद उच्च न्यायालय के आदेश को सुप्रीम कोर्ट ने धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत और अनुच्छेद चौदह के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन मानते हुए रोक लगा दिया है? तो ये उत्तर प्रदेश का एक नियम था। ठीक है, तो क्वेश्चन को पहले समझ लेते हैं। उत्तर प्रदेश में एक था मदरसा शिक्षा बोर्ड अधिनियम दो हज़ार चार, तो उसे इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने असंवैधानिक घोषित कर दिया गया, कर दिया था। लेकिन हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय की इस आदेश को रद्द कर दिया है। किस आधार पे? तो धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत के आधार पे और अनुच्छेद चौदह जिसमें मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के बारे में बात की जाती है, तो उसके आधार पे उसे बंद कर दिए, प्रतिबंधित कर दिया है। तो ये उत्तर प्रदेश में ये घटना देखी गई थी। नेक्स्ट, पुरुषों में पाया जाने वाला प्रोस्टेट ग्रंथि से संबंधित प्रोस्टेट कैंसर जिसमें यूरिनेशन में परेशानी होती है का मामला भारत में कब तक दुगना होकर इकहत्तर हज़ार को पार कर जाएगी, जो हाल की लैंसेट रिपोर्ट ने जारी की है। तो ये जो है 2040 तक डबल हो जाएगी। तो लैंसेट रिपोर्ट ने हाल ही में क्या बताया कि प्रोस्टेट ग्रंथि जो कि पुरुषों में होता है तो उससे संबंधित जो कैंसर होता है जिसमें यूरिनेशन में परेशानी होने लगती है, तो इसका संख्या जो है 2040 तक इकहत्तर हज़ार हो जाएगी। नेक्स्ट, वर्तमान में विश्व के सबसे उम्रदराज व्यक्ति कौन है? तो यह है मारिया ब्रायंस। मारिया ब्रायंस जो स्पेन के हैं, वो वर्तमान में विश्व के विश्व के सबसे उम्रदराज व्यक्ति हैं।
जुआन विंसेंट परेज मोरा, इनके बारे में याद रखना है, ये इनसे पहले जुआन विंसेंट परेज मोरा जो है वो विश्व के सबसे उम्रदराज व्यक्ति थे। हाल ही में उनका 114 वर्ष की आयु में निधन हो गया है। और जॉन टिनिसवुड, जॉन टिनिसवुड ये ब्रिटेन के हैं और ये वर्तमान में 112 साल के हैं। तो पुरुष के बारे में बात की जाए तो जॉन टिनिसवुड जो है वो सबसे उम्रदराज व्यक्ति है और महिला के बारे में बात की जाए तो मारिया ब्रायंस जो है वो सबसे उम्रदराज व्यक्ति है और ये वर्तमान में 117 साल से ज़्यादा उम्र की है और ये स्पेन की है और ये यूनाइटेड किंगडम की है। तो इन सब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट, पुस्तक द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी किनकी रचना है? तो ये जो रचना है ये सैम पित्रोदा की रचना है। साथ में याद रखना है अभय के, इनकी हाल की एक रचना थी फूल बहादुर। एक्चुअली फूल बहादुर जो है वो जयंत पाटी की एक रचना थी, तो उसी का अंग्रेजी अनुवाद अभय के के द्वारा की गई है। रघुराम जी राजन और रोहित लांबा, इनकी एक हाल की पुस्तक है breaking the mould, reimagining India's economic future. और चित्रा बनर्जी, इनकी एक हाल की पुस्तक है एन अनकॉमन लव। नेक्स्ट, किन्हें जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार से हाल ही में सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मान दिया गया है यूलिया नवलनयना को, ठीक है, यूलिया नवलनया को। मीना चंदारा, मीना चरांदा, इन्हें हाल ही में इंटरनेशनल कल्चर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अमिताभ घोष को हाल ही में नीदरलैंड के द्वारा इरास्मस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। क्रिस्टीना प्रिस्कोवा, ये हाल ही में मिस वर्ल्ड बनी है। नेक्स्ट, किस राज्य के बने सितार और तानपुरा को हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये महाराष्ट्र का है वाद्य यंत्र। हाल ही में उत्तर प्रदेश के पीलीभीत के बांसुरी को भी जीआई टैग प्रदान किया गया। और यह भी ध्यान रखना है कि तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु के पास वर्तमान में सबसे ज़्यादा जीआई टैग है। नेक्स्ट, हाल में त्रिसेवा सम्मेलन परिवर्तन चिंतन का आयोजन कहाँ किया गया, जिसमें तीनों सेनाओं में संयुक्तता और एकता पर चर्चा की गई? तो इसका आयोजन हाल ही में किया गया है नई दिल्ली में। तो याद रखना है परिवर्तन चिंतन। परिवर्तन चिंतन क्या है? यह त्रिसेवा सम्मेलन जिसमें तीनों सेवाओं के संयुक्तता और एकता पर चर्चा की गई है हाल ही में। पुणे के बारे में याद रखना है, हाल ही में योग महोत्सव जो कि इंटरनेशनल योगा डे के 75 दिन पहले यह काउंटडाउन शुरू हुआ है योग महोत्सव। तो याद रखना है योग महोत्सव की शुरुआत हाल ही में पुणे में की गई है। और रांची में याद रखना है कि रांची में महिला हॉकी लीग, राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का आयोजन जो किया जाएगा हाल ही में यह रांची में शुरू होने वाली है। नेक्स्ट, हाल में भारतीय सेना ने very short range air defence अर्थात वी शॉर्ट क्षमता वाली man portable air defence system यानी कि मैन पैड्स इग्ला एस किस देश से खरीदी है? तो ये रूस से खरीदा गया है। तो क्वेश्चन को समझ लेते हैं वी शॉर्ट। वी शॉर्ट क्या है? तो वी शॉर्ट का मतलब होता है very short range air defence. तो भारत हाल में भारतीय सेना ने very short range air defence यानी कि वी शॉर्ट क्षमता वाली man portable air defence system जिसको मैनपेड कहा जाता है। तो ये क्या है कि एक ऐसा डिफेंस सिस्टम है जो मनुष्य अपने कंधे पर लेके चला सकता है और इसका नाम क्या है? इग्ला एस। ये रूस से खरीदा गया है। नेक्स्ट, लिथियम आयन बैटरी और ई वेस्ट के पुनर्चक्रण अर्थात रिसाइकलिंग के लिए उत्तराखंड ने किसके साथ समझौता किया है? इसका उपरोक्त दोनों हो जाएगा, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड और Messrs Remine India private limited, इन दोनों के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट, वाणिज्य विभाग के द्वारा चौदहवें चौदह सदस्यीय Indo Pacific economic framework for prosperity अर्थात I P E F के पहले क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट फोरम का आयोजन सिंगापुर में किया जाएगा। इसका मूल स्तंभ क्या है? तो इसका उपरोक्त सभी हो जाएगा। तो क्वेश्चन को समझ लेते क्या क्या है। Indo Pacific economic framework prosperity अर्थात I P E F, इसके चौदह सदस्य हैं और यह वाणिज्य विभाग के द्वारा आयोजित की जाती है। तो इसके पहले क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट फोरम का आयोजन सिंगापुर में कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखना है। क्लीन एनर्जी इन्वेस्टमेंट फोरम का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो ये सिंगापुर में किया जा रहा है और इसमें मूल रूप से चार बातों पर चर्चा की जाएगी। क्या क्या है? तो व्यापार और स्वच्छ अर्थव्यवस्था, तीसरा है आपूर्ति श्रृंखला में लचीलापन और चौथा है निष्पक्ष अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से संबंधित ऐप या सिस्टम नहीं है? तो ये बूथ राब्ता जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से संबंधित नहीं है। बाकी सुविधा ऐप, सक्षम ऐप, इनकोर और सी विजिल, ठीक है, यहाँ पे सी विजिल हो जाएगा, सी विजिल ऐप। तो ये सब जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया, तो ये सब ऐप है। और इनकोर जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यह भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा हाल ही में लॉन्च किया गया था। बूथ राब्ता भी इलेक्शन कमीशन से संबंधित है, लेकिन यह पंजाब के इलेक्शन कमीशन से संबंधित है। तो याद रखना है, बूथ राब्ता जो है वो पंजाब के इलेक्शन कमीशन से संबंधित है। नेक्स्ट, 2013 में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के बाली मंत्री स्तरीय सहमति, जिसके तहत विकासशील देशों के द्वारा अपने किसानों को गेहूं और चावल के उत्पादन में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा निर्धारित 10% से अधिक की सब्सिडी के उल्लंघन को प्रतिरक्षा प्रदान करता है, उसे शांति खंड या पीस क्लॉज कहा जाता है, को हाल में किस देश ने लगातार पांचवीं बार लागू की? तो ये अपने देश भारत के द्वारा लागू की गई। तो क्वेश्चन को समझ लेते हैं। 2013 में वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का बाली बाली मंत्री स्तरीय समिति का आयोजन किया गया था। तो उसी में एक चर्चा की गई थी शांति खंड या फिर पीस क्लाउज के बारे में चर्चा की गई थी। एक्चुअली होता क्या है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ये एक नियम बनाया है। क्या नियम बनाया है कि कोई भी देश अपने किसानों को 10% से अधिक की सब्सिडी नहीं दे सकती है, लेकिन यह जो है जो विकासशील देश है तो उन्हें गेहूं और चावल के उत्पादन, ठीक है, गेहूं और चावल के उत्पादन में इससे ज़्यादा सब्सिडी दे सकता है। और ये कब निर्धारित की गई थी? तो 2013 में जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बाली मंत्री स्तरीय समिति हुई थी वहाँ पे ये बनाई गई थी और उसका नाम दिया गया था शांति खंड या फिर पीस क्लाउड। तो उसी को हाल ही में भारत ने लागू किया। क्यों? क्योंकि भारत जो है वर्तमान में अपने किसानों को 20% तक की सब्सिडी प्रदान कर रही है। इसके साथ और याद रखना है, कुछ कुछ याद रखेंगे। जेनेवा, जेनेवा में क्या है, स्विट्जरलैंड के जो जेनेवा है तो वहाँ पे उसका हेडक्वार्टर है, कि डब्ल्यू टी ओ का हेडक्वार्टर जो है वो स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। अबू धाबी, संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में हाल ही में तेरहवीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस फरवरी 2024 में आयोजित की गई थी। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस का आयोजन हाल ही में यूएई के अबू धाबी में किया गया था। और चौदहवीं चौदहवीं मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस का जो आयोजन किया जाएगा वो कैमरून में किया जाएगा। तो इन सब बातों को याद रखना है कि नेक्स्ट वाला जो होगा वो कैमरून में किया जाएगा। ये क्वेश्चन भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ध्यान से देखते हैं क्या है। क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं पहले। क्वेश्चन क्या है, वर्तमान में सॉरी ब्रह्मांड में पाए जाने वाले सभी प्राथमिक कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, क्वार्क, प्रोटॉन या जो भी हो, जो भी कण होते हैं, तो उनके द्रव्यमान को प्रदान करने वाला जो तत्व होता है उसको हिग्स बोसॉन नाम दिया गया था, जिसे अब तक की सबसे बड़ी एक्सपेरिमेंट लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर द्वारा 2012 में पता लगाया गया था, जिसे 1964 में पीटर हिग्स और सत्येंद्रनाथ बोस के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। तो हाल में इन दोनों में से किनका निधन हो गया है जिसके कारण ये चर्चा में आ गया है। तो पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं, क्या क्वेश्चन है।
जैसे ब्रह्मांड में जो भी कण पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जो भी है, तो उसमें द्रव्यमान होता है। तो द्रव्यमान होने का मूल कारण क्या होता है? क्योंकि उसमें एक पदार्थ पाया जाता है जिसका हिग्स बोसोन या फिर कहा जाता है कि गॉड पार्टिकल उसका नाम दिया गया था, हिग्स बोसोन। तो हिग्स बोसोन का नाम जो दिया गया है तो इस दो वैज्ञानिकों के नाम दिया गया था, इसमें भारत के सत्येंद्रनाथ बोस, तो इसके नाम पे बोसोन, और पीटर हिग्स, तो उनका हिग्स, दोनों को जोड़ के हिग्स बोसोन उसका नाम दिया गया था। तो उसका एक एक्सपेरिमेंट किया गया था 2012 में और उसका नाम दिया गया था लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर। तो याद रखना लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर क्या है, ये एक्सपेरिमेंट था जो अब तक का सबसे बड़ा एक्सपेरिमेंट माना जाता है। तो ये किस लिए किया गया था? तो 1964 में पीटर हिग्स और सत्येंद्रनाथ बोस, जिन्होंने हिग्स बोसोन के बारे में बताया था कि यह होता है जिसका जो ब्रह्मांड, ब्रह्मांड में जो भी पदार्थ, जो भी तत्व पाए जाते हैं उनमें जो मास होता है तो उनका मूल कारण होता है कुछ तत्व होता है, उसे हिग्स बोसोन उन्होंने नाम दिया था। तो हाल ही में पीटर हिग्स का निधन हो गया है, इसके लिए यह चर्चा में आ गया था। तो याद रखना पीटर हिग्स का हाल ही में निधन हो गया। वो कौन थे? तो हिग्स बोसोन में से जो हिग्स बोसोन का जो खोज किया गया था वो इन्हीं के द्वारा खोज किया गया था, सत्येंद्रनाथ बोस के साथ मिलकर। और यह भी याद रखना है कि सत्येंद्रनाथ बोस का 1974 में निधन हो गया था, तो इनका नाम भी इम्पोर्टेंट याद रखना सत्येंद्रनाथ बोस का। नेक्स्ट, उनचास वर्ष के इतिहास में मोंटे कार्लो मास्टर्स का मुख्य ड्रॉ के लिए क्वालिफाई करने वाले भारतीय टेनिस खिलाड़ी सुमित नागल को किसने हराया? तो इनको होलगर रून ने हराया। तो याद रखना इंपॉर्टेंट क्या है कि सुमित नागल के बारे में याद रखना है, सुमित नागल, यहाँ पे नगर हो गया सुमित नागल। तो मोंटे कार्लो मास्टर्स का जो खिताब होता है उसका उनचास वर्ष का इतिहास में पहली बार भारत के सुमित नागर जो है, सुमित नागल उसमें क्वालिफाई किए थे, लेकिन फाइनल में उन्हें होलगर रून के द्वारा हार का सामना करना पड़ा। नोवाक जोकोविच के बारे में याद रखना है, ये सबसे अधिक उम्र के वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी बन गए हैं नोवाक जोकोविच। रोहन बोपन्ना, ये इनके बारे में याद है, भारत के हैं रोहन बोपन्ना, और ये डबल्स का खेल खेलते हैं जनरली, और ये सबसे ज़्यादा उम्र में जीतने वाले ये खिलाड़ी बन गए हैं रोहन बोपन्ना। और कार्लोस अल्कराज जो है वो सबसे कम उम्र में वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी बने थे। नेक्स्ट, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की हाल की रिपोर्ट के अनुसार लीवर में सूजन से संबंधित हेपेटाइटिस का मामला सबसे ज़्यादा किस देश में पाया गया? तो ये 2022 में चीन में सबसे ज़्यादा पाया गया और भारत इसमें दूसरे स्थान तक रहा है। और ऊपर बताया गया था भारत के बारे में एक और क्वेश्चन कि 2040 तक भारत में प्रोस्टेट कैंसर का जो संख्या है वो दोगुना होकर इकहत्तर हज़ार के करीब पहुंच हो जाएगा। नेक्स्ट, हाल में कार्ट्रिन जैकोबट्रीज किस देश के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दिया? तो इनका नाम थोड़ा देख लेना है। तो ये आइसलैंड के प्रधानमंत्री थे और इन्होंने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया। क्यों? क्योंकि ये राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने वाले हैं। वियतनाम के राष्ट्रपति जिनका नाम था वी वान थुओन, उन्होंने भी हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया था। हंगरी के राष्ट्रपति कैटलिन नोवाक, इन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दिया था। और आयरलैंड के प्रधानमंत्री जिनका नाम था लियो वराडकर, उन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दिया था। तो इन सब के बारे में याद रखना है, इन कुछ लोगों ने अपने पद से हाल ही में इस्तीफा दिया है। नेक्स्ट, आयरन डोम का नेवल वर्जन सी डोम नामक वायु रक्षा प्रणाली किसने विकसित की है? तो इजराइल के द्वारा विकसित की गई है सी डोम। तो याद रखना है सी डोम आयरन डोम के जैसा ही है। Next, U S I S P F के अंतर्गत कार्य करने वाली यूएस इंडिया टैक्स फोरम के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बन गए हैं तरुण बजाज। तो याद रखना है तरुण बजाज जो है वो यूएस इंडिया टैक्स फोरम के अध्यक्ष बन गए। और ये किसके अंतर्गत कार्य करता है? तो ये US India strategic partnership forum के अंतर्गत ये कार्य करता है। याद रखना है मुकेश आदि के बारे में, हाल ही में इन्हें US India strategic partnership forum अर्थात यूएसआईएसपीएफ के अध्यक्ष और सीईओ के पद पर नियुक्त किया गया था। श्रीनिवास पालिया, इन्हें हाल ही में विप्रो का सी सीईओ बनाया गया था। और मनोज पांडा, इन्हें हाल ही में ministry of finance finance commission finance commission का मेंबर बनाया गया है हाल ही में मनोज पांडा को। नेक्स्ट, साइटोकाइंस या फिर साइटोकिन्स कह सकते हैं, साइटोकिन्स प्रोटीन। साइटोकिन्स प्रोटीन का एक समूह है जो विभिन्न कोशिकाओं को नियंत्रित करता है पर आधारित एक नैनो सेंसर हाल में किसने विकसित की है जो त्वरित रोग पहचान में सक्षम है? तो ये आईआईटी जोधपुर के द्वारा विकसित किया गया। तो याद रखना है नैनो सेंसर, नैनो सेंसर को हाल ही में विकसित किया गया आईआईटी जोधपुर के द्वारा। तो ये क्या कार्य करता है? तो ये क्या कोई भी बीमार कोई भी बीमारी है तो बहुत तेज़ी से उस रोग की पहचान करने में सक्षम है। और ये किस पे आधारित है? तो ये साइटोकिन्स प्रोटीन के पर आधारित है। साइटोकाइन्स प्रोटीन जो होता है वो विभिन्न कोशिकाओं को नियंत्रित करता है। तो उसी में कमी या अधिकता जब होती है, उसमें जब कुछ परिवर्तन होता है, तो उसी के आधार पर यह जो नैनो सेंसर है वह किसी भी, भी बीमारी का पता लगाने में सक्षम है। आईआईटी बॉम्बे के बारे में याद रखना है, हाल ही में आईआईटी बॉम्बे के द्वारा कार्टी सेल थेरेपी जो कैंसर से संबंधित है उसको विकसित किया गया था, कार्टी सेल थेरेपी।
नेक्स्ट, कौन भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच नियुक्त किए गए? तो ये हरेंद्र सिंह बन गए भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच। दिलीप तिर्की वर्तमान में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष है। जॉनिक सोपमैन के बारे में भी याद रखा जा सकता है। जॉनिक सोपमैन कौन है? तो अभी हरेंद्र सिंह जो भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच बने, तो इनसे पहले जोनिक सोपमैन जो थे वो थे। और पुरुष, भारतीय पुरुष हॉकी टीम के जो कोच है वर्तमान में क्रेग फुलटॉन है, क्रेग फुलटॉन। नेक्स्ट, भारत सरकार की बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पहल के अनुरूप अपने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंतर्गत बालिकाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किसने गर्ल एम्पावरमेंट मिशन के नए संस्करण को लॉन्च किया है? तो ये एनटीपीसी के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो क्या क्या क्वेश्चन में बताया गया? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक योजना है केंद्र सरकार की। कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसके बारे में जान लेते हैं क्या होता है। कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है कि कोई भी जो बड़ी कंपनियां होती है तो कहीं पे कार्य करती है, अपना कंपनी लगाते हैं, तो उससे क्या होता है कि आम लोगों को बहुत सारे तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है उस कंपनी को लगाने से। तो उस कंपनी का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि वो आम जनता के लिए कुछ कार्य करे, तो उसी को, उसी का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है तो उसी को कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहा जाता है। तो उसी के अंतर्गत बालिकाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से गर्ल एम्पावर एम्पावरमेंट मिशन की शुरुआत हाल ही में एनटीपीसी के द्वारा की गई है। अदानी ग्रीन के बारे में याद रखना है, ठीक है। अदानी ग्रीन अभी वर्तमान में चर्चा में है, क्यों? क्योंकि कच्छ में, गुजरात के कच्छ में विश्व की सबसे बड़ी ग्रीन एनर्जी पार्क को विकसित कर रहा है अदानी ग्रीन। तो यह भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जा सकता है। कच्छ में विश्व का सबसे बड़ा green energy park Adani green के द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट, 10 अप्रैल होम्योपैथी दिवस के अवसर पर central council for research in homeopathy के द्वारा आयोजित संगोष्ठी का उद्घाटन उद्घाटन नई दिल्ली में किसने किया? तो ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया है। तो क्या क्या जानकारी मिलती है? विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 अप्रैल को मनाया जाता है। तो central council for research in homeopathy इसके द्वारा हाल ही में एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। इसी का उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट, भारत और किस देश के बीच आयोजित सैन्य अभ्यास डस्ट लीक के पांचवें संस्करण का आयोजन उस देश के टर्मेज में किया गया है? तो ये टर्मेज क्या है? तो उज्बेकिस्तान में एक जगह है टर्मेज, तो वहीं पे डस्टलिक नामक एक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया जाता है जो भारत और उज्बेकिस्तान के बीच आयोजित की जाती है। तो याद रखना है, डस्टलिक भारत और उज्बेकिस्तान के बीच आयोजित की जाती है। इसी तरह से सेशल्स, सेशल्स भी, सेशल्स में लिमितीय नामक एक सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया है, वो भारत और सेशल्स के बीच। भारत और अमेरिका के बीच हाल ही में एक टाइगर ट्रम्प नामक अभ्यास का आयोजन किया गया है और एक वो क्या है, वह एम्फीबियन एक्सरसाइज, यानी कि वह जल और स्थल दोनों से संबंधित एक्सरसाइज है टाइगर ट्रंप। तो ये नाम याद रखना, टाइगर ट्रंप जो है ये भारत और अमेरिका के बीच आयोजित की जाती है। और इसी तरह से sea defence 24, sea defence 24 यह भी भारत और अमेरिका के बीच आयोजित की गई है और एक तटरक्षक बलों का एक युद्ध अभ्यास है सी डिफेंस 24 भारत और अमेरिका के बीच। भारत और थाईलैंड के बीच हाल ही में नौसेना अभ्यास अयुथ्या का आयोजन किया गया था। तो याद रखना अयुथ्या नौसेना अभ्यास जो है भारत और थाईलैंड के बीच आयोजित की जाती है। इसी तरह से खंजर, खंजर एक आय एक अभ्यास है जो भारत और किर्गिस्तान के बीच आयोजित की जाती है और भारत और मिस्र के बीच एक आयोजित की जाती है साइक्लोन। तो इन सब के बारे में याद रखना है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, पहली Swami Vivekananda under twenty football championship का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो ये छत्तीसगढ़ में किया गया है। नेक्स्ट, किस देश ने भारत में अपनी पहली महिला उच्च उच्चायुक्त लिंडी कैमरून को नियुक्त किया है? तो यह किया गया ब्रिटेन के द्वारा भारत में अपनी पहली महिला उच्चायुक्त जिनका नाम है लिंडी कैमरून, उन्हें नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, एक मिनट, एक थोड़ा गड़बड़ हुआ है। कनाडा में, ठीक है, यहाँ पे कनाडा हो जाएगा, हाल में नहीं कनाडा में। कनाडा में गेर्नर फाउंडेशन द्वारा दिया जाने वाला जॉन डर्क्स पुरस्कार Bill and Melinda Gates Foundation के वैश्विक स्वास्थ्य निदेशक को प्रदान किया गया। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है डॉक्टर गगनदीप कांज। तो नाम याद रखना है, डॉक्टर गगनदीप कांज ने जॉन डक्स नामक पुरस्कार दिया गया है। तो ये डॉक्टर गगनदीप कांज कौन है? तो ये Bill and Melinda Gates Foundation के वैश्विक स्वास्थ्य निदेशक है। यूलिया नवलनया, ऊपर बताया गया था यूलियन यूलिया नवल नवलनया को जर्मन लोकतंत्र पुरस्कार दिया गया था। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कुछ टाइम पहले रूस में एक विपक्ष के नेता थे जो एक सिंगर थे और विपक्ष के नेता के रूप में उभरे थे। तो ऐसा माना जाता है कि रूस के राष्ट्रपति के द्वारा उन्हें गायब कर दिया गया, फिर मार दिया गया। मीना चरांदा, इन्हें हाल ही में इंटरनेशनल कल्चरल अवार्ड से सम्मानित किया गया था। मिचेल टेलाग्रेंट, इन्हें हाल ही में एबेल गणित का नोबेल जिसे एबेल 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट, हाल में जारी साइबर क्राइम इंडेक्स में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें रूस पहला स्थान प्राप्त किया, यूक्रेन दूसरा, चीन तीसरा और अपना देश भारत जो है इसमें दसवां स्थान प्राप्त किया है।
नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल में हुए चुनाव में भारत की सबसे अधिक मतों से इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का सदस्य कौन चुनी गई? तो ये चुनी गई है जगत जगजीत पवाड़िया। तो जगजीत पवाड़िया जो है वो इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड की सदस्य चुनी गई है और भारत की है। तो ये किसके द्वारा चुना जाता है? तो यूनाइटेड नेशन का जो इकोसोक होता है यानी कि इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, तो उसके द्वारा एक चुनाव किया जाता है और उसमें सबसे ज़्यादा मत प्राप्त हुआ था जगजीत कापाड़िया को और वो इसके सदस्य बने गई हैं। कमल किशोर, इन्हें हाल ही में United Nation disaster risk reduction, United Nation disaster risk reduction का असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल चुना गया है। राकेश मोहन को हाल ही में वर्ल्ड बैंक के आर्थिक सलाहकार समूह में शामिल किया गया था और तरुण बजाज को हाल ही में यूएस इंडिया टैक्स फोरम का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था, जैसा कि ऊपर बताया जा चुका है। नेक्स्ट, सुपर हाई एल्टीट्यूड इलाकों में सटीकता और प्रभावशीलता तथा उच्च ऊंचाई वाले वातावरण में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का प्रदर्शन, एक मिसाइल एक टैंक लक्ष्य की पुष्टि के लिए भारतीय सेना के त्रिशक्ति कोर के द्वारा कहाँ एक प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन किया गया? तो ये किया गया है सिक्किम में। तो क्वेश्चन को थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे कि बहुत ऊंचाई पर जो स्थान होता है, जो सुपर हाई कहा जाता है, तो सुपर हाई एल्टीट्यूड इलाके में सटीकता और प्रभावशीलता तथा उच्च ऊंचाई वाले वातावरण में एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल का प्रदर्शन करने के लिए, और उसी में भारत के द्वारा एक योजना चलाई जा रही है, एक मिसाइल एक टैंक। तो इस लक्ष्य की पुष्टि के लिए भारतीय सेना के त्रिशक्ति कोर, तो त्रिशक्ति कोर क्या है? तो भारतीय सेना का एक कोर है त्रिशक्ति कोर, तो उसी के द्वारा एक प्रशिक्षण अभ्यास का आयोजन किया गया है सिक्किम में। नेक्स्ट, हाल में जारी हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया? तो अमेरिका में सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न है, दूसरे स्थान पर चीन है, तीसरे स्थान पर भारत है। नेक्स्ट, हाल में जारी क्वाक्वेरेली साइमंड अर्थात क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसमें मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी ने पहला स्थान प्राप्त किया है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय दूसरा और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। अगर भारत में देखा जाए तो जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय अर्थात जे एन यू जो है वो पहला स्थान प्राप्त किया है। अगर मैनेजमेंट कॉलेज की बात की जाए तो I I M Indian Institute of Management, ठीक है, आई I am Ahmedabad, Bengaluru और कोलकाता, इन तीनों के द्वारा अंडर फिफ्टी में स्थान हासिल किया गया और जे एन यू जो है वो पच्चीसवां स्थान हासिल किया है।
सॉरी बीसवां स्थान हासिल किया, ठीक है, जेएनयू के द्वारा बीसवां स्थान हासिल किया गया है। नेक्स्ट, हाल में जारी क्राइम रेट इन कंट्री 2024 रिपोर्ट के अनुसार किस देश में क्राइम रेट सबसे ज़्यादा है? तो सबसे शीर्ष में इन तीनों देशों को रखा गया। वेनेजुएला पहले स्थान पर रहा है, पापुआ न्यू गिनी दूसरे स्थान पर और अफगानिस्तान तीसरे स्थान पर रहा है। यानी कि सबसे ज़्यादा क्राइम जो है वो वेनेजुएला में है। कतर में सबसे कम है, कतर, डेनमार्क और जापान, इन तीनों जो है वो सबसे कम वालों जगह में पाए गए। अमेरिका जो है वो बीच में है, ठीक है, अमेरिका करीब करीब बीच में है। और इसमें भारत का जो स्थान मिला है तो भारत को इसमें सतहत्तरवां स्थान मिला है। नेक्स्ट, भोपाल स्थित राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी का नेतृत्व का कार्यभार किसने संभाला है? तो ये सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जो हाल ही में रिटायर हुए अनिरुद्ध बोस, ये संभाले हैं। तो याद रखना है राष्ट्रीय न्यायिक अकादमी कहाँ है? भोपाल में। तो इसी का नेतृत्व यानी कि अध्यक्ष कहा जा सकता है, अध्यक्ष बन गए अनिरुद्ध बोस। इन्हें नियुक्त कौन किया है? तो भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ के द्वारा इन्हें नियुक्त किया गया है। वी आर गवई ये पूर्व भारत के पूर्व न्यायाधीश हैं और हाल ही में इन्हें supreme court legal services committee का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के लीगल सर्विस कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है और संजीव खन्ना को हाल ही में नालसा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, 12 घंटे तक मैनुअल ट्रेडमिल पर दौड़ लगाकर किसने Guinness book of world record बनाया? तो बनाया गया सुमित कुमार सिंह के द्वारा। नरेंद्र कुमार के द्वारा, नरेंद्र कुमार के बारे में याद रखना है, हाल ही में इन्हें फिट इंडिया मूवमेंट का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है और एक आईआरएस अधिकारी हैं। कृष्ण प्रकार ये एक आई आईपीएस अधिकारी हैं और कुछ महीने पहले इनके द्वारा गेटवे ऑफ इंडिया से लेकर एलिफेंटा तक इन्होंने तैरकर पार किया था। नेक्स्ट, जेफ बेजोस की Blue Origin New Shepard two S F twenty five अर्थात N S twenty five mission के लिए छः क्रू सदस्यों के लिए एक चुने जाने वाले भारत के पहले अंतरिक्ष पर्यटक कौन बनेंगे? तो ये बन जाएंगे गोपीचंद थोराकुट। तो गोपीचंद थोराकुट एक क्या है, एक पायलट है। तो जेफ बेजोस के द्वारा एक Blue Origin New Shepard 25 यानी कि एन एस ट्वेंटी फाइव में, तो N S twenty five mission क्या है? तो इसमें छः सदस्यों को अंतरिक्ष में पर्यटन कराया जाएगा। तो उसमें एक शामिल हुए भारत के गोपीचंद थोराकुट और ये भारत के ऐसे पहले व्यक्ति बन गए हैं, बनने वाले हैं जो अंतरिक्ष पर्यटन के लिए चुने गए हैं, यानी कि अंतरिक्ष पर्यटन करेंगे। वैसे अंतरिक्ष यात्रा करने वाले भारत के पहले व्यक्ति हैं राकेश शर्मा।
ये उन्नीस सौ चौरासी में अंतरिक्ष की यात्रा की थी। अगर विश्व में बात की जाए तो विश्व के पहले अंतरिक्ष पर्यटक बने थे डेनिस टीटो। ठीक है, विश्व के पहले स्पेस पर्यटक डेनिस टीटो बने थे और विश्व के पहले व्यक्ति जो अंतरिक्ष में गए थे उनका नाम है Yuri Gagarin. Next, World Trade Organization के नवीनतम व्यापारिक आउटलुक आउटलुक और सांख्यिकी रिपोर्ट के अनुसार कौन विश्व का चौथा सबसे बड़ा डिजिटल सेवाओं का निर्यातक देश बन गया है? तो ये बन गया है भारत। ये जर्मनी और चीन को पीछे छोड़ दिया है। तो याद रखना है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन इस हाल ही में इसकी नवीनतम वैश्विक व्यापार आउटलुक और सांख्यिकी रिपोर्ट जारी की गई है और विश्व का सबसे बड़ा डिजिटल सेवाओं का निर्यातक अपना चौथा सबसे बड़ा निर्यातक देश भारत बन गया है। स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, याद रखना है। नेक्स्ट, साहित्य में योगदान के लिए नाइजीरिया स्थित world organisation of right writer ने किन्हें वर्ल्ड लिटरेचर प्राइज 2024 से सम्मानित किया है? तो ये सम्मान दिया गया ममता जी सागर को। तो ममता जी सागर कौन है? तो ये एक लेखिका है और इनके द्वारा नाइजीरिया स्थित वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन फॉर राइटर्स के द्वारा वर्ल्ड लिटरेचर प्राइज 2024 जीता गया है। दीप्ति बबूता एक पंजाबी लेखक है और इनके द्वारा कनाडा का धाहन पुरस्कार जीता गया था और इनकी बुक थी भूख योंदा लेंदी है। नंदिनी दास इनके द्वारा ब्रिटिश एकेडमी बुकर प्राइज जीता गया था और उनकी न, उनका पुस्तक था कोटिंग इंडिया। चेतना मारू इनके द्वारा इन्हें बुकर पुरस्कार के लिए नामित किया गया था और इनकी रच, रचना है वेस्टर्न लेन। नेक्स्ट, किस देश की इलेक्ट्रिक व्हीकल कंपनी सिट्रोएन द्वारा भारत में निर्मित Citroen E C three electric vehicle Bharat से निर्यात होने वाली पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल बन गई है? तो ये जर्मनी की कंपनी है सिट्रोएन। तो सिंपल याद रखना है, सिट्रोएन ई सी थ्री ये भारत में बनी एक कार है जो एक इलेक्ट्रिक व्हीकल है और ये भारत से पहली बार भारत में निर्मित कोई इलेक्ट्रिक व्हीकल है जो निर्यात हुई है। इसके साथ तो ये जो है ये किस देश की कंपनी है? तो जर्मनी की कंपनी है। इसके साथ ये समाप्त होता है। उम्मीद है ये सेट आपके लिए उपयोगी। कोशिश करें दो तीन बार करके इस सेट को सुने ताकि अधिक से अधिक जानकारी आपको मिल सके। Thank you.